Hello guys and girls, welcome to Study Attic. I am Tushar Pathak. Last time हमने Lecture में क्या पढ़ा था? फर्स्ट Anglo Maratha War. आज के Lecture में हम सेकंड और third Anglo Maratha War को देखेंगे। तो second Anglo Anglo Maratha war से शुरुआत करते हैं। इस वॉर की जो टाइमिंग थी वो 1803 से 1806 थी, ठीक है। अब 1798 में Lord Wellesley, जो एक बहुत ही एम्बिशियस और इम्पीरियलिस्टिक पर्सन था, वो Governor General बन जाता है बंगाल का। उधर Nana Fadnavis की 1800, 1800 में मृत्यु हो जाती है। जब तक वे जिंदा थे तब तक ब्रिटिशर्स को दूर रखने में सफल रहते हैं मराठा किंगडम से। इस समय तक वैसे भी पेशवा काफ़ी वीक हो गया था और मराठा किंगडम बहुत सारी कन्फ्लिक्ट में, उसमें मराठा किंगडम में Conflict स्टार्ट हो गए थे। तो इंदौर में Holkar और ग्वालियर में Scindia, इन दोनों के बीच का जो Conflict था वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और पेशवा जो है वो भी मतलब मतलब एक तरह से Scindia की साइड लेनी शुरू कर देता है। उसको वैसे अनबायस्ड रहना चाहिए था, लेकिन वो Scindia की साइड ले लेता है। अब after death of Madhav Rao two, Baji Rao two जो कि रघुनाथ राव का बेटा था, उसको पेशवा एज ए इंस्टॉल कर दिया जाता है। हालांकि रघुनाथ राव बीच में बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए पेशवा था, लेकिन वो जल्दी मर जाता है और उसके बाद Baji Rao टू जो कि रघुनाथ राव का बेटा था, उसको पेशवा बना दिया जाता है माधव राव टू के बाद। तो पेशवा Baji Rao टू जो है ना, वो एक Holkar Prince जो कि पुणे का था, मतलब पुणे में Holkar Prince जो था उसको मार देता है वो Baji Rao टू, जिसको मारकर वो खुद पुणे से भाग जाता है। और ऐसे में Holkar जो है वो Vinayak Rao को अगला पेशवा बना देते हैं। 1802 में, 1802 में Battle of Poona होती है। इसमें यशवंत राव Holkar, क्योंकि Baji Rao टू को एज ए पेशवा एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थे, तो उन्होंने पेशवा और Scindia को एक बैटल में डिफीट कर दिया। Baji Rao टू इसके बाद मदद मांगने जाएंगे ब्रिटिशर्स के पास, और ब्रिटिशर्स Baji Rao टू के साथ ट्रीटी ऑफ बसीन साइन कर लेते हैं। ट्रीटी ऑफ बसीन जो है बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यही वो ट्रीटी है जिसको हम कहते हैं ट्रीटी ऑफ सब्सिडरी अलायंस। ये जो है वहाँ पे वो साइन हो जाती है। ये मराठा एम्पायर के लिए last nail in the coffin साबित होगी और ब्रिटिशर्स के लिए एक मेजर माइलस्टोन साबित होगी।
अब इस समय तक ब्रिटिशर्स सिवाय पंजाब के ऑलमोस्ट पूरे भारत के मेजर एरियाज पर अपना कंट्रोल एस्टेब्लिश कर चुके थे, फिर चाहे वो मैसूर हो, अवध हो, बॉम्बे हो या कर्नाटक हो। अब ये ट्रीटी ऑफ बसेन किसी भी मराठा कन्फेडरेसी को पसंद तो आती नहीं। इसके अगेंस्ट Scindia s और भोंसले वो आते हैं और Second Anglo Maratha War जो है वो 1803 में हो जाती है। Holkar शुरू में इनकी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हेल्प नहीं करते, लेकिन बाद में वो भी साथ देते हैं। तो जो ब्रिटिशर्स हैं फिर भी मराठास को वो हरा देते हैं। भोंसले के साथ ट्रीटी ऑफ देवगांव साइन हो जाती है और Scindia s के साथ ट्रीटी ऑफ अर्जुन गांव साइन हो जाती है। इसके साथ यहाँ पे ये Second Anglo Maratha War का टॉपिक ख़त्म होता है। अब Third Anglo Maratha War पढ़ते हैं जो कि 1818 में हुई थी। तो तीसरी Anglo Maratha War ब्रिटिशर्स के इंपीरियलिस्टिक पॉलिसी डिज़ाइन के ऊपर बेस्ड थी। अब इस वॉर के बैकड्रॉप ड्रॉप के अंदर क्या होता है उसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। 1810 के आसपास इंग्लैंड में ये डिमांड उठने लगी कि भारत के साथ व्यापार की जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली है उसको एबॉलिश किया जाना चाहिए, ताकि बाकी ब्रिटिश ट्रेडर्स जो हैं वो भी भरपूर मुनाफे वाले इस ट्रेड का कुछ लाभ उठा पाएँ। और ये बात है 1800 के आसपास। और वो टाइम क्या था? इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का टाइम था उधर यूरोप में। तो इस बात की बढ़ती डिमांड के चलते 1813 में एक चार्टर एक्ट पास होता है। इस चार्टर एक्ट में एक बड़ा चेंज जो अनाउंस होता है वो था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेड मोनोपोली का एंड। उधर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के चलते ब्रिटेन में डिमांड फॉर रॉ मटेरियल्स भी ज़्यादा हो ज़्यादा थी। ऐसे में नेटिव स्टेट्स ट्रेड पर बहुत तरह के टैक्स और बैरियर्स लगाते थे। तो ब्रिटिश ट्रेड ब्रिटिश ब्रिटिश ट्रेड में इन बैरियर्स के चलते ऑब्स्ट्रक्शन ना हो और सस्ता रॉ मटेरियल भी ब्रिटेन पहुंचता रहे, इसके लिए ब्रिटिशर्स ने नेटिव स्टेट्स की एक या किसी और दूसरे बहाने से एनेक्सेशन ही स्टार्ट कर दी, ताकि उनको टैक्स ही ना कहीं देना देना पड़े, कोई बैरियर ही ना उनको फेस करना पड़े। उन्होंने एनेक्स ही कर दिया उसको। इस समय तक क्योंकि मराठा भी वीक पड़ चुके थे और सेंट्रल पावर कोई थी नहीं, ठीक है, तो ब्रिटिशर्स को एनेक्सेशन में कोई डिफ़िकल्टी नहीं फेस करनी पड़ी।
अब एक और कम्युनिटी है पिंडारीज, इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। पिंडारीज एक तरह की लुटेरी कम्युनिटी थी। मराठा यूजुअली जब भी किसी जगह पे एक्सपेडाइट करने जाते थे तब वो पिंडारीज को भी अपने साथ ले जाते थे। वहाँ उस जगह को एनेक्स करने के बाद पिंडारीज को लूटपाट के लिए वो आज़ादी दे देते थे। अब पिंडारीज का मराठा से अटैच्ड होने का ये जो सिलसिला था उनको पसंद नहीं आता, तो पिंडारीज के इस बहाने, इस मतलब जो एटीट्यूड था इसके मतलब इसको बहाना बनाकर ब्रिटिशर्स क्या करते हैं, मराठास के ऊपर अटैक का प्लान बनाएंगे। तो दूसरी तरफ इंग्लिश ने मराठास के इंटरनल Conflict में भी इंटरफेयर करना शुरू कर दिया था, जिसके थ्रू वे मराठास के साथ डायरेक्ट लड़ाई में इंडल्ज हो जाएंगे। अब 1817 और 1818 इसके बीच में कन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो मराठास और ब्रिटिशर्स के बीच में बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जिसमें peshwa Baji Rao, Holkar और भोंसले ये एक यूनाइटेड फ्रंट लॉन्च करते हैं ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, लेकिन उसमें भी ये नाकाम रहते हैं। और दूसरी तरफ दौलत राव शिंदे ब्रिटिशर्स के साथ 1817 में ट्रीटी ऑफ ग्वालियर साइन कर लेते हैं और इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाता है कि जो राजस्थान है वो ब्रिटिशर्स के पास चला जाता है। 1818 का टाइम भी आ जाता है। इसमें क्या होता है, पेशवाज जो हैं वो सरेंडर कर देते हैं और पेशवाज को कानपुर के पास एक जगह है बिथुर, वहाँ पे बिठाकर पेंशन लगा दी जाती है। मराठा डिफीट इसके साथ ही लॉर्ड हेस्टिंग जो हैं peshwa की पोस्ट को परमानेंटली ख़त्म कर देते हैं। So that's all in the Maratha Empire. Thank you so much. See you in the next lecture.